मुंबई में एंटीलिया के पास विस्फोटक से लदी स्कॉर्पियो के मामले की जांच केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अब NIA को सौंप दिया है, क्योंकि इस पूरे मामले में जो स्कॉर्पियो का मालिक है उसकी संदिग्ध हालत में मौत हो गई थी। देश की टेरर की जांच करने वाली एजेंसी अब इस पूरे मामले की जांच करेगी। दरअसल क्या इस पूरे मामले में लोकल मॉड्यूल है या फिर कोई अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठन इस पूरे मामले में शामिल है, इसको देखते हुए NIA आगे छानबीन करेगी। NIA की टीम जल्द ही उन तमाम जगहों का दौरा करेगी जिससे ये साफ हो सकेगा कि आखिर इस पूरी घटना को किसने अंजाम दिया है। सूत्रों ने जानकारी दी है कि NIA की फॉरेंसिक टीम आने वाले दिनों में उन तमाम जगहों का दौरा करके वो राज निकालने की कोशिश करेगी जिससे ये साफ हो जाएगा कि इस घटना के पीछे कौन से लोग शामिल हैं।